क्या आप instagram को hide करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे instagram app को अपने फ़ोन में कैसे छिपा सकते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप आसानी से instagram app को अपने फ़ोन में कैसे hide कर सकते हैं, वो भी बिना किसी ऐप इंस्टॉल किए हुए अपने फ़ोन के सेटिंग से। सो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में फ़ोन सेटिंग को ओपन करना है। चलिए मैं ओपन करता हूँ, आपको भी ओपन करना है। अगर आपको यहाँ पर सेटिंग ना मिले इस तरह से तो आपको इस तरह करना है। इस तरह करेंगे तो आपको यहाँ पर सभी ऐप्स नज़र आ जाएंगे। आप यहाँ ढूंढेंगे, खोजेंगे तो आपको यहाँ सभी ऐप्स मिलेंगे जिसमें आपको नज़र आ जाएगा सेटिंग्स ऐप। आप यहाँ देख लेंगे। आप इस ऐप पर क्लिक करने के बाद ओपन करेंगे, यानी सेटिंग ऐप को ओपन कर लेंगे कैसे भी। अगर आपको यहाँ पर ना मिले इस तरह से तो सर्च बार आपका ऊपर या नीचे होगा। आपको यहाँ सर्च बार पर क्लिक करने के बाद सर्च करना है सेटिंग्स। सेटिंग्स सर्च करते हैं तो आपके सामने आ जाएंगे। आप इस ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको इस तरह करके खोजना है सिक्योरिटी, या आप यहाँ सर्च करेंगे प्राइवेसी। आपको इन दोनों में ही आपको मिलेंगे ऐप हाइडिंग का ऑप्शन। आप इस तरह खोजेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ दिख रहा होगा सिक्योरिटी है और यहाँ दिख रहा होगा प्राइवेसी है। अगर आपका फ़ोन वीवो आईक्यू का है तो यहाँ पर इजीली दिख जाएगा सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। आप यहाँ पर क्या करेंगे, इन दोनों में से खोजेंगे तो आपको मिल जाएंगे ऐप हाइडिंग का ऑप्शन। सबसे पहले दिखाते हैं प्राइवेसी पर क्लिक करके। प्राइवेसी पर जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाएंगे इस तरह से। आपको इस तरह करना है, ऊपर ऊपर करते हैं तो आपको यहाँ दिख रहा होगा नीचे में ऐप हाइडिंग है। आप यहाँ क्लिक करने के बाद आप यहाँ क्या करेंगे, एंटर अपना पासवर्ड को करेंगे, यानी कि अपने प्राइवेसी पासवर्ड को डालेंगे जो आपका पासवर्ड है फ़ोन का। चलिए मैं डालता हूँ, आपको भी डालना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ दिख रहा होगा इस तरह से आ जाएंगे, जो कि यहाँ दिख रहा होगा सभी ऐप्स आ गए हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, instagram को खोजना है, देखना है, जो कि यहाँ दिख रहा होगा instagram है। आपको यहाँ पर instagram पर क्लिक करने के बाद, यानी आपको यहाँ instagram के बाजू में दिख रहा होगा एक इनेबल बटन होगा। आपको यहाँ क्लिक करने के बाद ओके करना है। ओके करने के बाद ये ऑन हो जाएगा। इसके बाद इस तरह करना है। इस तरह करने के बाद यहाँ दिख रहा होगा व्यू हिडन ऐप्स। अगर आप चाहते हैं होम स्क्रीन पर देखना ऐप को खुद से कोई ना देखे तो यहाँ दिख रहा होगा लिख रहा है swipe up with two fingers on the home screen to view hidden apps. अगर आप चाहते हैं दो फिंगर्स से अपने इस ऐप को देखना, आप खुद से कोई ना देखे, तो आपको इसे ऑन कर देना। ऑन करने के बाद आपको यहाँ बैक आना है। बैक आने के बाद देखना यहाँ दिख रहा होगा कहीं पर भी आपको नज़र नहीं आएगा instagram app, जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा कहीं पर भी नहीं आए और साथ यहाँ पर भी नहीं दिख रहा होगा। आप यहाँ देख लेंगे। इस तरह आप आसानी से hide कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं instagram hide ऐप को देखना या चलाना तो आपको दो फिंगर से इस तरह करना है ऊपर की ओर। ऊपर की ओर करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगे हिडन ऐप्स। आपको यहाँ दिख रहा होगा instagram है।
Instagram पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं बड़ी आसानी से, जो कि यहाँ दिख रहा होगा आ गया है। इस तरह आप आसानी से instagram app को hide कर लेंगे। अगर आपको यहाँ प्राइवेसी में ये चीज़ नहीं मिलते हैं तो आपको आना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ दिख रहा होगा एक सिक्योरिटी का ऑप्शन होगा, आपको यहाँ सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर करना है और खोजना है, आपको इसमें भी ऐप हाइडिंग का ऑप्शन मिल जाएंगे या ऐप हाइड का ऑप्शन लिखा रहेगा, आप क्लिक करेंगे, नहीं मिलता है तो यहाँ पर दिख रहा होगा एक ऑप्शन होगा प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन, आपको यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाएंगे इंटर योर प्राइवेसी पासवर्ड, आपको अपना पासवर्ड को डालना है। चल मैं डालता हूँ, आपको भी डालना है। पासवर्ड डालते हैं तो आपके सामने आ जाएंगे इस तरह से, जो कि यहाँ दिख रहा होगा ऐप हाइडिंग है, आपको यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ दिख रहा होगा जो कि सभी ऐप्स आ जाएंगे। आपको यहाँ instagram को खोजने के बाद आप इसे ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद ये ऐप हाइड हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ दिख रहा होगा जो हमने पहले बता दिया था व्यू हिडन ऐप्स को कैसे देख सकते हो, यानी देखना है instagram app को खुद से कोई ना देखे और आप चाहते हैं दो फिंगर से उस ऐप को लाना, तो यहाँ दिख रहा होगा swipe up with two fingers on the home screen, जो कि यहाँ दिख रहा होगा, आप इसे ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद आप बैक आएंगे। बैक आने के बाद देखेंगे आपको यहाँ नज़र नहीं आएगा आपका ऐप जो आपने instagram app hide किया है वो यहाँ पर नहीं दिख रहा होगा। लाना है तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, इस तरह करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगे हिडन ऐप्स, यहाँ आ जाएंगे, आप यहाँ देख लेंगे। इस तरह आप आसानी से instagram app को hide कर सकते हो, छिपा सकते हो बड़ी आसानी से बिना किसी ऐप इंस्टॉल किए हुए। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.